नमस्कार दोस्तों, आज हम घर पर ही गजक बनाएँगे और वो भी बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे। वैसे तो ये बहुत ही मुश्किल से बनती है, लेकिन मैं बहुत ही इजी तरीका इसे बनाने का लेके आई हूँ। तो इस सर्दी इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो आप हमारी रेसिपी को लाइक भी करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है और इसमें हम डालेंगे एक cup तिल। तो हमने यहाँ पे सफ़ेद वाला तिल का उपयोग किया है। दो कलर के तिल आते हैं, एक हल्का सा डार्क कलर का रहता है और ये बिल्कुल सफ़ेद रहता है। तो हमें गजक को सफ़ेद तिल से ही बनाना है और धीमी आंच में हम इसे लगातार चलाते हुए भूनना होगा। आंच को हमें बिल्कुल मीडियम ही रखना है, तिल बहुत जल्दी जलने लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे भूनने में। और जब भुन जाएगा तो इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा और ये हल्का फूला फूला दिखने लगेगा। इस तरह से हम तिल को भूनने में चेक कर सकते हैं कि ये भुंज गया है कि नहीं। और तिल हमारा भुंजकर तैयार हो गया है। तीन से चार मिनट लगे हैं तिल को भूनने में। अब हम गैस को बंद कर देंगे, इसे निकाल लेंगे। अब हमने फिर से वही कढ़ाई ले ली है और इसमें हम डाल देंगे एक cup गुड़। तो जितना हमने तिल लिया था उतना ही हमने गुड़ लिया है। आप इससे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपको मीठा पसंद है तो गुड़ की मात्रा थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। और एक चौथाई cup हमने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है, एक चौथाई cup. अब हम इसे धीमी आंच में मेल्ट कर लेंगे और गुड़ को हम इसी तरह चलाते रहेंगे ताकि अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो गुड़ की हमें चाशनी बनानी है तो आंच को हम तेज़ कर देंगे और इसे पकाकर चाशनी बना लेंगे। चाशनी को हम इसी तरह चलाते हुए थिक होने तक पकाएंगे जब तक कि अच्छे से थिक ना होने लगे। बीच में एक बार हम चेक भी कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे ठंडा पानी लिया है कटोरी में और जो चाशनी हम गिराएंगे इसमें तो वो अच्छे से क्रिस्पी होकर टूटनी चाहिए। अभी ये सॉफ्ट है तो अभी तैयार नहीं है। तीन से चार मिनट हम चाशनी को और पका लेते हैं और देखें कितनी हल्की फूली फूली दिखने लगी है, काफ़ी थिक हो गई है। तो इसे दोबारा से चेक करेंगे और जो चाशनी हमने कटोरी में गिराई है वो अच्छे से क्रंची होनी चाहिए, इस तरह से टूटनी चाहिए। तो चाशनी हमारी तैयार हो गई है। तो इस समय हम आँच को बंद कर देंगे और इसमें मिला देंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बेकिंग पाउडर की जगह आप बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिला लीजिएगा। आँच को हमें इस समय बंद ही रखना है और बंद आँच में अब हम तिल को जो हमने भूंज कर रखा है उसे डाल देंगे और अच्छे से दो मिनट के लिए मिक्स कर लेंगे।
और इसे हमने अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लिया है और इसका एक डोसा ये बन जाएगा। और देखिए इसका एक डोसा बन गया है तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे तेल लगा लिया है बेलन पर भी। अब हम इसे बेल लेंगे और जो डो है उसे हम डाल देंगे इस तरह से। हाथों से थोड़ा सा एक सा कर लेंगे और फिर इसे बेल लेंगे। तो आप इसे थोड़ा सा मोटा या पतला अपने हिसाब से बेल सकते हैं, जैसा भी बेलना चाहें। और इसकी एक इस तरह से लोई बना लेंगे, ये गर्म नहीं लगेगा हाथों पर और इस तरह से बेल लेंगे। बेल कर हम इसे ठंडा करने रख देंगे। तो हमने इस तरह से इसे बेल कर तैयार कर लिया है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए ठंडा होने देते हैं। ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसे ठंडा होने में, बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाएगा। और ठंडा होने के पर हम इसे तोड़ लेंगे तो ये इस तरह से निकल आएगा। और अब हम इसे टुकड़े कर लेंगे। तो छोटे-छोटे हमें यहाँ पे टुकड़े कर लेने हैं, बहुत ही जल्दी टूट जाएगा। इसके हम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे ताकि हमें इसे पीसने में आसानी हो। और हमने इसे एक जार में डाल दिया है और छोटे-छोटे टुकड़े भी कर लिए हैं। तो अब हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। इसे हमें अच्छे से पीसना है क्योंकि इसमें एक भी गुलठे नहीं रह जाने चाहिए। और इस तरह से हम सारी पपड़ी को पीस कर इस तरह से बाउल में निकाल लेंगे। और हमने इसे निकाल लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। अगर आपको बहुत ज़्यादा ये सूखा लगे तो थोड़ा सा देसी घी आप इसमें और डाल सकते हैं। अगर आप देसी घी का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो दो से तीन चम्मच छोटी चम्मच दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे सेट करने के लिए रखेंगे। तो इस तरह से पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमने यहाँ पे एक टिन लिया है तो इसी में हम इसे जमाने वाले हैं। आप कोई भी थाली या प्लेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर उसे आप तेल या घी से ग्रीस कर लीजिए। और जो बैटर हमने बनाया है उसे हम इस तरह से डाल देते हैं। अब हम इसे सेट कर देंगे। चम्मच की सहायता से थोड़ा हल्का हल्का दबाते हुए हम इसे सेट करेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और इसी से हम चिकना भी कर देंगे। और इसके बाद हमें ज़्यादा देर इसे रखने की ज़रूरत नहीं है और बस हम इसे चिकना करके पाँच मिनट बाद हम इसे काट लेंगे। और देखें बहुत ही अच्छी सेट होती हुई दिख रही है।
और थोड़े से हमने यहाँ पे पिस्ता लिए हैं कटे हुए, तो इसे हम डाल देते हैं। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी बना सकते हैं गजक को। अब हम इसे तुरंत निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो ये सेट है तो हम इसे निकाल लेते हैं। इसे ज़्यादा देर रखने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब हम इसे काट लेंगे। तो जैसे पीस आपको पसंद है आप उसे काट सकते हैं। मैं यहाँ पे चौकोर पीस में कट कर रही हूँ। बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। तो चलिए मिलते हैं और नई रेसिपी के।